हेलो फ्रेंट्स वेल्कम तो माई चैनल शाइस्ताज एवरीडेय लाइफ तो सुबह का वक्त है और हम बाजी के घर से रवाना हो चुके हैं इन ड्राइव मंगवाली थी हमने तो इन ड्राइव आगी थी टाइम से तो बस अप अपने घर की तरफ रवान तवा है आदे घंटे का रास्ता है आदे घंटे में घर पहुंच जाते हैं हम यह रास्ते में एजुकेटर्स उस्कूल आ गया था अच्छा बड़ा उस्कूल है फिर यह ट्राउमा एंड जर्णरल हॉस्पिटल है फिर उसके बाद हम मार्केट यह आ जाती है बीच में मार्केट थी इतवार था तो इतवार को जो है संडे बजार भी लगा वहाँ था अगे नर्सरी शुरू हो जाती है जी तो मैं फिरिज साफ कर रही हूं यह वाला हिस्सा साफ कर दिया है अब यह वाला को उप्शन साफ कर दो इस नीचे का भी करोंगी और टाइम से साफ नहीं हुआ तो आज मैंने जुचा के साफ कर लूं जाने पहले जोटी फिरिज बन करके जाना होगा यह सब भी थोए हैं साफ कर रहे हैं सारी चीजे इसकी वाश की है पार्ट्स निकाल कर यह देखें कितनी बरब निकली है जी तो मैंने यह फिरिज साफ कर लिया है यह उपर कभी पूर्शन साफ कर लिया है यह साफ कर लिया है यह सबसे ज्यादा कंदा हो रहा है बहुत ज्यादा कंदा हो रहा है अब साफ होगा है अब साफ है कि अब बन कर जाएंगे तो यह मैंने खर्बूजा लिया आप तर्बूज लिया खर्बूजे की तैली पता नहीं कैसे दी थी फूप वाले ने यह रास्ते में निकल गई तो एक खर्बूजा गिर गया अब जो गिरा ना खर्बूजा और रुदी पेपर वाले अब जाएंगे ने उठा लिया फिर मैंने का चलो छोड़ो तो यह अब एक खर्बूजा रहे गया और सो तो वैसे ही चले जाएंगे हम लोगे चालना ताला बस यह बड़ा काम था तरिस्साफ करने का लेकर आई हैंगे अच्छा फिर गड़ा लेकर आई हूं आच कि अगर लाउग करना होगा तो ताला चाहिए था जरा अच्छा वाला तो यह जो ताला है ना यह ऐसा होता है कि इसकी चाबी बहुत मुश्किल से बंदवाती है कोई बनावा ने सकता है इसकी इसलिए मैंने फाले मैं यह वाला ताला लेकर आई थी इस तरह का एक और नया बस्ताइर हो जो तुगे तो इसलिए मैंने यह लेकर आई और मिकराणी दपर आई थी यह कुछ कोड़ेडी बात्रें स्टापुरेश पैड़ा शाजियां निकालेहें यह सारे कपड़ें देने के लिए मासी को तो मासी बसाने वाली थी तो उसके लिए ये थैले बना बना के रख दिये थे ये जो है अड़ास में मासी आती है तो उसको बलवाया था बस अब दूआ कीजिएगा के हम लोग खेर और आफियत के साथ जो है दुबई पहुंच जाएं दूआओं में याद रखिएगा हमे और हमारे घर की भी बस पीछे हमारे हिफाज़त रहे अल्ला पाक हमारे घर को जो है सेव रखे बस यही दूआ है हमारी ये शाम को बाजी के आँसे आने के बाद पिर उनका जहां मेरा ये जो मेरा स्टूड़न पढ़ने आता है ना अल्ली उसकी अम्मी का फून आया था कि आज अफ्तारी पे आजा और तो बस हम अफ्तारी पे चले गए थे इनके घर पे तो उन्होंने भी बहुत अच्छे अफ्तारी बनाई थी जिगन पकोड़े थे रशियन सैलिड थी समोसे थे रोल थे जूस था और प्रूट चाट थी पकोड़े थे और एक और किसम की जोए उन्होंने पूर चाट बनाई थी दो किसम की बनाई थी और एक रश्यन सैलिड थी और ये जोले तही बड़े की चाट थी और फ्रेंच फ्राइज थे और sandwiches थे, खजूरें थी, अच्छी बनाई थी इन्होंने भी अफ्तारी, ये भी बहुत मज़े की salad थी इनकी, और काले छोले बनाई थे If you like my video, please like, share and subscribe and also do comments below, thanks for watching